Hello friends, welcome to high study channel. आज हम DDA ASO exam जो हुआ था उसकी expected cut off के बारे में जानेंगे, वो और अंदाज़ा कितनी हो सकती है। तो एएसओ मतलब assistant section officer. तो जो ये एग्ज़ाम हुआ था ये पाँच डेट में हुआ था कुल, जिसमें अलग अलग शिफ्ट थी। तो 25, 26 और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर और 6 और 8 अक्टूबर को ये एग्ज़ाम हुआ था। तो आइए जानते हैं कि expected cut off क्या रह सकती है। तो पहले तो हम पेपर का मोड जान लेते हैं कैसा था। तो पेपर जो ईजी टू मॉडरेट था, तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, ईजी टू मॉडरेट ही कहेंगे। और इसमें जो नेगेटिव मार्किंग थी या नहीं तो बिल्कुल थी, और टू बाई थ्री इसकी जो है नेगेटिव मार्किंग थी। तो उम्मीद है आप सब थोड़ा एक्यूरेसी पे ध्यान दे के ही आए होंगे। तो इसकी टोटल शिफ्ट कितनी थी? टोटल बीस शिफ्ट थी। और नॉर्मलाइजेशन इसमें होगी या नहीं तो बिल्कुल होगी नॉर्मलाइजेशन, क्योंकि जब भी एग्ज़ाम एक शिफ्ट से ज़्यादा में होता है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन होती ही है, क्योंकि पेपर एक लेवल का बना ही नहीं सकते, तब कुछ ना कुछ थोड़ा डिफ़िकल्ट थोड़ा ईजी थोड़ा आ जाता है, तो उस हिसाब से नॉर्मलाइजेशन होगी। तो जो cut off है इसकी वो कितने में से होगी? टू हंड्रेड में से। तो आइए देखते हैं। तो जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसकी जो cut off है वो एक सौ तीस से एक सौ चालीस के बीच जा सकती है, ओबीसी की एक सौ बीस से एक सौ तीस, और जो एससी कैटेगरी है उसकी एक सौ दस से एक सौ बीस है, एसटी की हमारी सौ से एक सौ दस के बीच जा सकती है, E S M ex service man है या P W D people with disabilities, इनकी सत्तर के अप्रोक्स जो है cut off जा सकती है। तो अगर आप लोगों के मार्क्स कहीं भी इस cut off की रेंज में या इससे पाँच सात ऊपर नीचे कहीं बैठ रहे हैं तो आप लोग मेंस की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा चांस है। और कमेंट में आप सभी अपने मार्क्स ज़रूर शेयर करना, ताकि दूसरों को भी एक इंस्पिरेशन सी मिले। Thanks for watching, please like share and subscribe.